हे गाइस, आज हम एक्सप्लेन करने वाले हैं एक और Action Movie जिसका नाम है last seen alive. फिल्म में मेन किरदार Gerard Butler का है, जहां इस फिल्म में उसकी पत्नी को उठा लिया जाता है। लेकिन क्या Gerard Butler अपनी पत्नी को बचा पाता है? तो ये सब जानने के लिए चलते हैं फिल्म की स्टोरी की तरफ। इस फिल्म की शुरुआत में हम पैटरसन नाम के एक पुलिस वाले को देखते हैं। ये पुलिस वाला यहाँ पर नुकल्स नाम के एक आदमी को पीट रहा है। उससे ये पूछ रहा है कि जिस लड़की को तुमने अगवा किया था यानी किडनैप किया था वो लड़की है कहाँ पर? तो नुकल्स बोलता है कि वो लड़की तो मारी जा चुकी है, दूसरे लोगों ने उस लड़की को मार दिया। इस बात से पुलिस वाले पैटरसन को बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है। तब हमें आठ घंटे पहले का सीन दिखाया जाता है, जहाँ एक गाड़ी के अंदर विल और उसकी पत्नी लीसा को हम देखते हैं। ये लोग मैनचेस्टर से किसी दूसरी जगह पे जा रहे हैं जहाँ पर लीसा के पेरेंट्स रहते हैं, क्योंकि लीसा अब विल के साथ में नहीं रहना चाहती। दरअसल लीसा का एक और बॉयफ्रेंड है और इस बात का यहाँ पर विल को पता चल चुका है। उसी वजह से आए दिन अब इन दोनों में लड़ाइयाँ होती रहती हैं। विल यहाँ पर लीसा पे गुस्सा करता है कि तुम्हें बॉयफ्रेंड बनाने की क्या ज़रूरत थी, लेकिन लीसा वो बातों को घुमाती है कि तुम्हारे पास मेरे लिए टाइम था ही नहीं, इसीलिए मैंने ये कदम उठाया, लेकिन अब मैं मेरे पेरेंट्स के साथ रहूँगी, मैं तुम्हारे साथ बिल्कुल भी नहीं रहूँगी। तो ये दोनों गाड़ी के अंदर बहुत सारी बहस करते जा रहे थे। तभी विल देखता है कि उसकी गाड़ी के अंदर फ्यूल बहुत ही कम हो चुका है। उसी वजह से वो लीसा को बोलता है कि ठीक है, तुम अपने पेरेंट्स के घर चली जाना, लेकिन उससे पहले मुझे गैस स्टेशन पे गैस डलवानी होगी। तो लीसा बोलती है कि ठीक है, मैं भी यहाँ से पानी लाने के लिए जा रही हूँ, क्या तुम्हारे लिए कुछ लेकर आना है? तो विल मना कर देता है और वो यहाँ पर गैस स्टेशन पर फ्यूल डालने लगता है। लीसा भी शॉप के अंदर चली जाती है जहाँ वो पानी की बोतल लेती है, लेकिन तभी उसके पास में एक क्लिंट नाम के आदमी का मैसेज आ जाता है, जिसमें क्लिंट ये पूछ रहा है कि तुम मेरा कॉल क्यों नहीं उठा रही। लेकिन लीसा इस मैसेज को इग्नोर कर देती है। वो पानी की बोतल को लेकर बाहर आने लगती है, लेकिन तभी बाहर उसे एक आदमी मिल जाता है और वो आदमी लीसा से सवाल जवाब करने लगता है। विल भी यहाँ पर फ़ोन पर किसी से बात कर रहा है, वो लीसा को नहीं देख पाता, वो बस लीसा का ही इंतज़ार कर रहा था, लेकिन लीसा उसके पास में नहीं आती। अब इस गैस स्टेशन पर उसे खड़े हुए काफ़ी देर हो चुकी है, इसीलिए वो लीसा को कॉल करता है, लेकिन लीसा का फ़ोन स्विच ऑफ होता है। उसी वजह से वो यहाँ से सीधा उस शॉप में जाता है, यहाँ के ओनर से पूछता है कि क्या तुमने मेरी वाइफ को देखा जो यहाँ पर वाइट टी शर्ट और जीन्स में आई थी। तो शॉप का ओनर बोलता है कि वो जा चुकी है, उसने एक पानी की बोतल ली थी। तो विल यहाँ के दोनों बाथरूम को चेक करता है, लेकिन लीसा वहाँ पे भी नहीं होती। इसीलिए वो बाहर आने जाने वालों से पूछने लग जाता है कि क्या तुम लोगों ने मेरी पत्नी को देखा, लेकिन यहाँ पर किसी ने भी विल की पत्नी को नहीं देखा। इसलिए वो लीसा को फिर से कॉल करता है। फिर वो अपनी गाड़ी में बैठकर यहाँ वहाँ लीसा को ढूंढने लगता है, लेकिन लीसा उसे कहीं पर भी नहीं मिलती। इस वजह से अब वो बहुत ज़्यादा परेशान हो चुका है। पहले तो उसे ऐसा लग रहा था कि लीसा शायद उसके साथ में कोई प्रैंक कर रही है, लेकिन अब उसे लीसा सच में नहीं मिल रही। इस वजह से वो यहाँ पर पुलिस को कॉल करता है। पुलिस वालों में पैटरसन नाम का पुलिस वाला उस कॉल को उठा लेता है।
विल बताता है कि मेरी पत्नी खो चुकी है, मैं यहाँ पर तकरीबन पिछले 20 मिनट 25 मिनट से मेरी पत्नी का इंतज़ार कर रहा हूँ, लेकिन वो नहीं आ रही। तो पुलिस वाला बोलता है कि हम इतनी जल्दी रिपोर्ट नहीं लिखते, क्या पता तुम्हारी पत्नी यहाँ वहाँ गई हो, इसीलिए तुम यहाँ वहाँ ढूंढने लग जाओ। तो विल बोलता है कि मैंने मेरी पत्नी को हर जगह ढूंढा है, मुझे ऐसा लग रहा है कि जैसे मेरी पत्नी को किसी ने किडनैप कर लिया हो। इसीलिए पैटरसन बोलता है कि चिंता मत करो, हम तुम्हारे पास में आ जाएंगे। तो विल जल्दी से अपनी गाड़ी को यहाँ पर स्टार्ट करता है और यहाँ से सीधा उस जगह चला जाता है जहाँ पर लीसा के पेरेंट्स रहते हैं। उनके पेरेंट्स को ये लगने लगता है कि जैसे लीसा आ चुकी है, लेकिन जैसे वो दरवाज़ा खोलते हैं वहाँ पर केवल विल था। लीसा के पेरेंट्स पूछते हैं कि लीसा कहाँ पे है, तो विल बोलता है कि मुझे नहीं पता, वो मेरे साथ में थी, लेकिन हम दोनों एक गैस स्टेशन पर रुके थे और वहाँ पर लीसा गायब हो गई, मुझे लगा वो यहाँ पर आ चुकी है। तो लीसा के पेरेंट्स मना करते हैं कि वो यहाँ पर नहीं आई है। लीसा का जो पिता है वो यहाँ पर विल को बोलने लग जाता है कि शायद तुम दोनों के बीच में कोई झगड़ा हुआ होगा, तो मुझे शुरू से ही पसंद नहीं थे। विल गुस्सा हो जाता है, वो बोलता है कि यहाँ पर बात पसंद नापसंद की नहीं है, मेरी पत्नी खो चुकी है और मैं उसके लिए बहुत ज़्यादा सीरियस हूँ। अगर तुम लोगों को मेरी मदद करनी है तो मेरी पत्नी को ढूंढने में मदद करो। साथ ही वो ये भी बताता है कि मैंने पुलिस को कंप्लेंट भी की है, वो बहुत जल्द यहाँ पर आते होंगे, इसीलिए अगर तुम लोगों को भी मेरी पत्नी की कोई जानकारी मिले तो तुम लोग मुझे ज़रूर बताना। वो यहाँ से सीधा वापस गैस स्टेशन की तरफ निकल जाता है। उसके जाने के बाद लीसा के जो पेरेंट्स हैं वो आपस में बात करने लगते हैं कि ज़रूर इन दोनों के बीच में कोई लड़ाई हुई होगी, ये अच्छा लड़का नहीं है, मैंने ये बात लीसा से पहले भी कही थी। विल भी उसी गैस स्टेशन के ऊपर आ जाता है। वो यहाँ गाड़ी से बाहर नहीं निकलता, वो लीसा का सामान देखने लग जाता है। तभी उसे लीसा का पर्स नज़र आता है, वो इस पर्स को ले लेता है। उसे लीसा की पुरानी बातें याद आने लगती हैं। कुछ दिन पहले लीसा उसके पास में आई थी। जब विल एक नाव को ठीक कर रहा था तब लीसा ने उसे ये कहा था कि हम दोनों के बीच में कुछ भी ठीक नहीं चल रहा, इसीलिए मैं चाहती हूँ कि हम दोनों एक ब्रेक ले लें, यानी कि हम दोनों दूर हो जाएं। इस बात से विल का तो दिल ही टूट गया था। विल बोलने लग जाता है कि आखिर हम दोनों के बीच में क्या दिक्कत है, तुम मुझसे दूर क्यों रहना चाहती हो? तो लीसा बताती है कि मैं अपने पेरेंट्स के पास में जाऊंगी। तब विल लीसा के ऊपर बहुत ज़्यादा गुस्सा करता है। वो बोलता है कि बातों से सब कुछ समाधान हो सकता है, इसीलिए हमें बैठकर बातें करनी चाहिए। तो लीसा बोलती है कि तुम्हारे साथ रहकर मैं कुछ भी फील नहीं कर रही। कहानी वापस प्रेजेंट में आती है जहाँ पर विल यह सब सोच रहा है। तब तक यहाँ पर पैटरसन नाम का वो डिटेक्टिव भी आ जाता है। विल जल्दी से उससे मिलता है। पैटरसन बोलता है कि चिंता मत करो, हम तुम्हारी पत्नी को ढूंढ लेंगे। विल बोलता है कि मैंने मेरी पत्नी को हर जगह ढूंढा, मैं तो लीसा के पेरेंट्स के पास में भी गया था। पैटरसन बोलता है कि उसके पेरेंट्स का क्या नाम है, तो वो बोलता है कि वो एक एडम्स फैमिली है। तो पैटरसन नाम का पुलिस वाला बोलता है कि मैं उन दोनों को अच्छी तरह जानता हूँ, वो एक बहुत अच्छी फैमिली है।
तुम चिंता मत करो, मैं तुम्हारी मदद करूँगा। साथ ही बोलता है कि क्या लीसा ने तुम्हारे लिए कुछ आखिरी बार छोड़ा था? तो विल बोलता है कि नहीं, उसने मेरे लिए कुछ भी नहीं छोड़ा। वो यहाँ पर बताता है कि लीसा का लैपटॉप और उसका पर्स मेरे पास में है। तब यह पुलिस वाला यहाँ से शॉप के अंदर चला जाता है। शॉप का जो ओनर है, जिसका ओस्कर नाम है, उससे पूछने की कोशिश करता है कि क्या तुमने लीसा नाम की उस लड़की को देखा? तो ओस्कर बोलने लग जाता है कि मैंने उसे देखा ज़रूर था, लेकिन वो पानी की एक बोतल लेकर जा चुकी थी। तो पैटरसन नाम का पुलिस वाला बोलता है कि मुझे यहाँ की सीसीटीवी फुटेज दिखाओ। तो ओस्कर बोलता है कि यहाँ के मेरे सारे कैमरे कुछ हफ्ते पहले ख़राब हो गए और मैं बहुत जल्द उन चीज़ों को ठीक कराऊंगा। तो पुलिस वाला पैटरसन विल को बोलने लग जाता है कि तुम चिंता मत करो, मैं पुलिस स्टेशन में जाकर रिपोर्ट लिखवाऊंगा, साथ ही दूसरी टीम वालों को भी सर्च अभियान में भेजूंगा। इतना बोलकर वो पुलिस वाला वहाँ से चला जाता है। लेकिन विल भी जब शॉप से बाहर आता है तो यहाँ गैस स्टेशन के ऊपर वो एक कैमरे को देख लेता है जो कि चालू होता है। उसे पता चल जाता है कि ओस्कर हमसे झूठ बोल रहा था, उसी वजह से वो ओस्कर के पास में जाता है, उसके साथ हाथापाई करता है। वो बोलता है कि शायद तुम जानते हो कि मेरी पत्नी कहाँ पे है, तुम दूसरे लोगों के साथ में मिले हुए हो, तुमने ये क्यों कहा कि कैमरा ख़राब है, हालांकि बाहर वाला कैमरा अभी भी चालू है, इसीलिए मुझे बताओ कि तुम क्या छुपा रहे हो। साथ ही यहाँ पर वो ओस्कर की पिटाई भी करता है। तो ओस्कर बोलने लग जाता है कि रुको, मैं तुम्हें सीसीटीवी फुटेज दिखाता हूँ। तो विल बोलता है कि अब मुझे तुम्हारी कोई ज़रूरत नहीं है, और जो सीसीटीवी फुटेज की हार्ड ड्राइव थी वह उसे उखाड़ लेता है। उसे उखाड़ कर वो यहाँ से सीधा पुलिस स्टेशन की तरफ जाने लगता है और ये हार्ड ड्राइव वो पैटरसन को दे देता है। पैटरसन जल्दी से इस हार्ड ड्राइव को लगाकर सीसीटीवी फुटेज की वीडियो देखने लगता है। इस वीडियो के अंदर वो लोग देखते हैं कि लीसा पानी की बोतल लेकर शॉप से बाहर आ जाती है, लेकिन तभी उसे एक आदमी बोलने लग जाता है। तो लीसा उस आदमी के पास में चली जाती है, लेकिन तभी कैमरे के सामने एक बहुत बड़ा ट्रक आकर खड़ा हो जाता है। लेकिन जैसे ही ये ट्रक चला जाता है तो लीसा और वो गाड़ी भी गायब हो जाती है। इसीलिए इन लोगों को पता चल जाता है कि अगर हमें लीसा का पता चाहिए तो हमें इस आदमी को ढूंढना होगा। पैटरसन यहाँ पर विल से पूछता है कि क्या तुम इस आदमी को जानते हो? तो विल बोलता है कि नहीं, मैं इस आदमी को नहीं जानता। पैटरसन यहाँ पर विल को बोलता है कि तुम्हारी पत्नी तो मिल जाएगी, लेकिन उससे पहले मुझे तुमसे कुछ सवाल जवाब करने हैं। वो उसे कमरे में लेकर आता है। पैटरसन पूछता है कि क्या तुम उस आदमी को जानते हो? तो विल बोलता है कि मैं उस आदमी को नहीं जानता। पैटरसन बोलता है कि तुम यहाँ पर क्यों आए हो? तो विल बोलता है कि मैं लीसा को उसकी पेरेंट्स के पास में छोड़ने के लिए आया हूँ। साथ में पैटरसन ये भी पूछता है कि तुम दोनों की शादी कैसी चल रही है? तो विल बोलता है कि इन सब सवालों का मेरी पत्नी के खो जाने से क्या संबंध है? सभी लोगों के साथ में प्रॉब्लम्स आती हैं, हमारे रिलेशनशिप में भी थोड़ी सी प्रॉब्लम थी। तो ये पुलिस वाला यहाँ पर विल से और भी अजीब अजीब सवाल पूछने लग जाता है। बोलता है कि क्या तुम दोनों डिवोर्स लेने वाले थे? क्या तुम दोनों ने फाइट की थी? क्या तुम्हारा किसी और लड़की के साथ में संबंध भी था? तो विल साफ साफ मना कर देता है कि नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं था। तो पुलिस वाला पूछता है कि क्या तुम्हारी पत्नी का कोई और भी बॉयफ्रेंड था? तो विल यहाँ काफ़ी देर सोचने के बाद बोलता है कि हाँ, उसका एक बॉयफ्रेंड भी था जो पिछले काफ़ी टाइम से था और उसी वजह से हम दोनों के बीच में थोड़ी नोकझोंक होती रहती थी। पुलिस वाला आगे पूछता है कि तुम क्या काम करते हो? तो विल बोलता है कि मैं रियल एस्टेट का काम करता हूँ। तो पुलिस वाला बोलता है कि इसमें तो बहुत सारा पैसा आता है, तुम्हारी पत्नी के नाम पे कोई इंश्योरेंस भी था?
तो विल इस बात का हाँ में जवाब देता है। तो पुलिस वाला बोलता है कि शायद इंश्योरेंस पाने के लिए क्या पता तुमने ही अपनी पत्नी को अगवा कर लिया हो। तो विल इस चीज़ से काफ़ी ज़्यादा गुस्से में हो जाता है। वो बोलता है कि आप मुझसे इस तरह के सवाल नहीं पूछ सकते, मैं तो सोच रहा था कि आप मेरी मदद कर रहे हो, लेकिन आप तो मुझसे ही सवाल जवाब करने लगे हो। तब विल अपनी गाड़ी को निकाल कर यहाँ से चला जाता है। वो सीधा लीसा के पेरेंट्स के पास में जाता है, उन लोगों को बताता है कि मैंने सीसीटीवी फुटेज ले ली है, जिसमें वो लीसा को एक आदमी दिखाता है और लीसा के पेरेंट्स से पूछता है कि क्या तुम दोनों इस आदमी को जानते हो। तो वो लोग बताते हैं कि हाँ हम जानते हैं, ये लीसा का क्लासमेट है जब लीसा हाई स्कूल में पढ़ा करती थी। और बताते हैं कि इस आदमी का तो नोकल्स नाम है। साथ ही नोकल्स के पास में जो गाड़ी है ये पेरेंट्स उस गाड़ी को पहचान लेते हैं। वो बताते हैं कि ये गाड़ी हमने देखी है, ये गाड़ी एक गैराज के अंदर खड़ी रहती है। तब विल उस जगह का एड्रेस ले लेता है और यहाँ से उस जगह चला जाता है जहाँ पर ये गाड़ी खड़ी थी। वो देखता है कि यहाँ पर एक आदमी है और ये आदमी नोकल्स होता है। विल इस आदमी को बोलता है कि तुमने मेरी पत्नी को कहाँ पे छुपाया हुआ है। तो नूकल्स बोलता है कि मैं इस बारे में कुछ भी नहीं जानता। तो विल यहाँ पर नूकल्स के ऊपर हमला कर देता है, उसे बहुत ज़्यादा पीटता है। नूकल्स को जब दर्द होने लगता है तो वो बताने लग जाता है कि रुको, तुम्हारी पत्नी मेरे पास में है, मैंने तुम्हारी पत्नी को दूसरे लोगों को दे दिया था। तो विल उन लोगों का नाम पूछने लग जाता है जिन लोगों को तुमने मेरी पत्नी को बेचा है। तो नूकल्स बताता है कि उनका फ्रैंक नाम है। साथ ही नूकल्स फ्रैंक का एड्रेस भी दे देता है। तब विल नूकल्स के हाथ पैर बांध देता है, उसे अपनी गाड़ी की डिग्गी में डाल देता है और यहाँ से फ्रैंक की तरफ जाने लगता है। लेकिन जैसे ही वो जा रहा था तब एक पुलिस की गाड़ी उसका पीछा कर लेती है, उसकी गाड़ी को रुकवा लेती है और पूछने लग जाते हैं कि तुम कहाँ से आए हो। तो यहाँ पर विल बोलता है कि मैं मैनचेस्टर से आया हूँ, मैं अपनी पत्नी को ढूंढ रहा हूँ। तो ये पुलिस वाले बताते हैं कि तुम ओवर स्पीड से गाड़ी चला रहे थे, इसीलिए तुम्हारा यहाँ पर चालान कटने वाला है। साथ ही ये भी बोलते हैं कि हम तुम्हारी गाड़ी की डिक्की को भी चेक करना चाहते हैं। तब यहाँ पर विल डर जाता है और जंगल की तरफ भाग जाता है। जंगल में काफ़ी दूर भागते भागते वो एक जगह तक पहुँच जाता है जहाँ पर उसे एक इंसान मिल जाता है जो फ्रैंक के लिए काम करता है। विल इस आदमी को ये बोलने लग जाता है कि मुझे फ्रैंक के पास में जाना है और नुकल्स ने मुझे भेजा है। तो ये आदमी बताता है कि मुझे फ्रैंक से कंफर्म करना होगा, इसीलिए वो फ्रैंक से वॉकी टॉकी पर बात करने की कोशिश करता है, लेकिन फ्रैंक उसका कॉल नहीं उठाता। यह आदमी बोलने लग जाता है कि तुम इस एरिया में बिल्कुल नहीं दिखे हो, इसीलिए मैं तुम्हें आगे नहीं जाने दे सकता जब तक फ्रैंक मुझे बता नहीं देता। विल बोलता है कि अगर मैं फ्रैंक के पास में नहीं पहुंचा तो तुम्हारी नौकरी चली जाएगी। तो ये आदमी डर जाता है और विल को यहाँ से जाने देता है। विल यहाँ से उस जगह चला जाता है जहाँ पर फ्रैंक का ठिकाना है। यहाँ पर विल देखता है कि बहुत बड़ी मात्रा में कुछ अजीब चीज़ें बन रही हैं, यानी कि यहाँ पर ड्रग्स का काम चल रहा है और इस जगह पर बहुत सारे लोग और लड़कियाँ रह रही हैं। हम पैटरसन को भी देखते हैं जो यहाँ से एडम्स फैमिली के पास में जाता है, यानी लीसा के पेरेंट्स के पास में जाता है।
उनसे पूछने की कोशिश करता है कि आपकी और लिसा की आखिरी बार बातचीत कब हुई थी, आप दोनों को किसी के ऊपर शक भी है? तो उसके पेरेंट्स बोलते हैं कि नहीं, हमें किसी के ऊपर शक नहीं है, बस आप किसी तरह करके लीसा को ढूंढ कर ला दीजिए। विल भी फ्रैंक के ठिकाने पर पहुंचा हुआ है। वो यहाँ पर बाकी लोगों से छुपा हुआ है और छुप छुप कर लोगों की हरकतों को नोटिस कर रहा है और वो देखने लग जाता है कि यहाँ पर बड़े लेवल पर ड्रग्स माफिया काम कर रहा है। विल यहाँ पर फ्रैंक को भी देख लेता है। तब तक पैटरसन नाम का जो आदमी है उसके पास सूचना मिल जाती है कि विल नाम का एक आदमी है जो यहाँ से भाग गया है और उसने अपनी गाड़ी के अंदर एक आदमी को छुपाया हुआ है। विल जहाँ पर होता है वहाँ पर उसे एक आदमी देख लेता है, लेकिन विल उसके मुंह पे मुक्के मार के उसे बेहोश कर देता है। साथ ही उस आदमी की गन को भी ले लेता है और वो छुप छुप कर आगे जाने लगता है। लेकिन तभी वो ऑस्कर को देखता है जो उस शॉप का ओनर था। उसे पता चल जाता है कि वो भी इन लोगों के साथ में मिला हुआ है। विल यहाँ पर छुप छुप कर आगे जा रहा था। अब वो जो अंधेरे कमरे हैं उनमें घुस जाता है। विल उसे एक आदमी देख लेता है। विल उस आदमी को बोलने लग जाता है कि मैं तुम्हें गोली मार दूंगा। वो आदमी अपने दोनों हाथ ऊपर कर लेता है। तभी विल उसके मुंह पे मुक्का मारकर उसे बेहोश कर देता है, उसको एक जगह छुपा देता है। तब तक हम पैटरसन को देखते हैं जो उस जगह पहुंच जाता है जहां पर विल की गाड़ी थी और वहां पर विल ने नुकल्स नाम के आदमी को अपनी डिक्की में डाला हुआ था। तो पैटरसन यहाँ पर इस आदमी से पूछने लग जाता है कि तुम उस लड़की को कैसे जानते हो और तुमने उस लड़की को अगवा क्यों किया, लेकिन नुकल्स कुछ भी नहीं बताता। तब यहाँ पर पैटरसन नाम का ये आदमी नुकल्स को बहुत ज़्यादा पीटने लगता है। तो नुकल्स बताता है कि मेरे पास में पैसों की बहुत कमी थी, लेकिन मुझे ये पता चला कि मेरी क्लासमेट आने वाली है जिसका लिसा नाम है और मैं उसे अगवा करके फ्रैंक को बेच दूंगा। इससे मेरे पास में बहुत सारे पैसे आ जाएंगे, क्योंकि मुझे पता था कि लीसा का हस्बैंड रियल एस्टेट है जिसके पास में बहुत सारा पैसा है। लेकिन शायद फ्रैंक ने लीसा को मार दिया है। उसने मुझसे एक गड्ढा खुदवाया था, वो उस गड्ढे में लीसा की लाश को डालने वाला था, लेकिन मुझे पता था कि फ्रैंक मुझे भी इस गड्ढे में डाल देगा, उसी वजह से मैं तो वहाँ से भाग निकला। विल एक जगह तक पहुँच जाता है, वहाँ पर देखता है कि यहाँ पर तो हथियार भी बनाए जाते हैं। तभी वो यहाँ पर दो लोगों को गन पॉइंट पर लेता है। उन दोनों को ये बोलता है कि तुम लोग यहाँ पर करते क्या हो और इस ट्रेलर को खोल कर दिखाओ कि इसके अंदर है क्या। तब ये दोनों आदमी डर जाते हैं और वो डरते डरते उस ट्रेलर को खोल देते हैं। इस ट्रेलर के अंदर कोई भी नहीं था, लेकिन तभी वो दोनों आदमी विल के ऊपर गोली चलाना शुरू कर देते हैं। विल के पास में भी बंदूक थी, उसी वजह से वो भी गोलियों की मदद से इन दोनों आदमियों को मार देता है। हालांकि विल इन दोनों आदमियों को मारना नहीं चाहता था, उसे इस बात का काफ़ी दुख होता है। वो इस जगह से बाहर आ जाता है। यहाँ पर जो लोग थे जो काम किया करते थे वो डर जाते हैं, उसी वजह से वो यहाँ वहाँ भागने लगते हैं। लेकिन तभी यहाँ विल के पास में ओस्कर आ जाता है। ओस्कर यहाँ पर विल को बोलता है कि मैं तुम्हारी पत्नी के बारे में जानता हूँ, लेकिन उसके लिए बीस हज़ार डॉलर लगेंगे। तो विल बोलने लग जाता है कि तुम्हें मेरी पत्नी के बारे में कुछ भी नहीं पता और ये बात तुमने ही हमें बताई थी। तो ओस्कर के पास में लीसा का फ़ोन था। इस फ़ोन को वो यहाँ पर विल को दिखाता है। तो विल को यकीन हो जाता है कि ओस्कर मेरी पत्नी के बारे में ज़रूर कुछ जानता है, इसीलिए वो ओस्कर को बोलता है कि मेरे पास में इतना पैसा यहाँ पर नहीं है, मेरे बैंक अकाउंट में पड़ा है, हम दोनों साथ में चलते हैं। लेकिन ओस्कर बोलने लग जाता है कि नहीं, मैं तुम्हारे साथ कहीं नहीं जाऊँगा, तुम्हें ही पैसे मेरे पास में लेकर आने होंगे। लेकिन ओस्कर जिस जगह पर था उस जगह पर एक बहुत बड़ा धमाका हो जाता है, क्योंकि यहाँ पर बहुत सारे हथियार भी बनाए जाते थे, उस वजह से ओस्कर की मृत्यु हो जाती है। तब तक पुलिस भी इस जगह पे आ जाती है। यहाँ पर पैटरसन विल को बोलता है कि तुम यहाँ किसी भी चीज़ को हाथ नहीं लगाओगे, हमने नुकल्स को पकड़ लिया था लेकिन उसने तुम्हारी पत्नी को फ्रैंक को बेचा था। तो पैटरसन यहाँ पर उस गड्ढे को देखने लग जाता है जिस गड्ढे का जिक्र नुकल्स ने किया था, लेकिन यह गड्ढा पूरी तरह से खाली था। तभी विल यहाँ से एक दूसरी साइड्स में चला जाता है और जब वो यहाँ के दरवाजे को खोलता है तो उसे पता चलता है कि उसकी पत्नी लीसा को यहाँ पर बांधा हुआ है। तब वो अपनी पत्नी लीसा को जल्दी से बाहर निकालता है और इस तरह से उसकी पत्नी की जान बच जाती है और वो अपनी पत्नी को ढूंढ पाता है। विल जल्दी से लीसा के पेरेंट्स के घर पे पहुंच जाता है। पैटरसन भी यहीं पर होता है। पैटरसन यहाँ विल से बात करता है और बताता है कि नुकल्स ने तुम्हारी पत्नी को अगवा किया था, लेकिन जो ओस्कर है वो इस काम में फंस गया क्योंकि उसे भी बदले में थोड़े से पैसे चाहिए थे। लेकिन तुमने भी अच्छा काम किया, वहाँ पर बहुत सारे एक्सप्लोसिव रखे थे, उसी वजह से वहाँ पे धमाका हो गया। तभी वहाँ पर लीसा भी आ जाती है जो विल से मिलती है और वो अब विल के साथ में ही रहने का फैसला कर लेती है। इसी हैप्पी एंडिंग के साथ में हमारी मूवी भी यहीं पर पूरी हो जाती है। आशा करते हैं दोस्तों आपको हमारी एक्सप्लेनेशन पसंद आई होगी। हम आपसे मुलाकात करेंगे और भी लेटेस्ट मूवीज़ के साथ। तब तक खुश रहें और अपना ख्याल रखें। Thank you for watching.